तो आज हम जिस कलाकार के बारे में बात करेंगे वो हिंदी फिल्म जगत के एक नायाब कलाकार थे। जिस दौर में Bollywood के बड़े बड़े हीरोज सिक्स पैक एब्स और बॉडी बिल्डिंग के बारे में ज़्यादा कुछ जानते भी नहीं थे, उस दौर में ये अपने सिक्स पैक एब्स से हर दर्शकों को अपनी ओर आकर्षित कर रहे थे। ये मार्शल आर्ट के भी काफ़ी एक्सपर्ट थे। लेकिन आज आप सब ये जानना चाहेंगे कि आखिर कैसे ये शानदार कलाकार Bollywood से अचानक गायब हो गया। आखिर कैसे इस ग्रेट कलाकार ने अपने आप को Bollywood से एकदम अलग कर लिया। तो आइए आज जानते हैं कलाकार हुसैन खान के बारे में। दोस्तों, इनका वास्तविक नाम हुसैन खान नहीं था। असल में हुसैन खान इराक के रहने वाले हैं। इराक में इनका नाम था खसोरी खलीपनाह। ईरान में रहकर ही इन्होंने मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग ली थी। इसके बाद ये कुछ लोगों को मार्शल आर्ट के ट्रेनिंग देने के लिए इंडिया में आ गए। इनकी गजब की पर्सनालिटी और बेमिसाल बॉडी ने कई फिल्म डायरेक्टर्स को इनकी तरफ अट्रैक्ट किया। इन्हें हिंदी फिल्मों में छोटे-छोटे रोल मिलने लगे। ये फिल्में थी जुर्रत, शिवा, मिस्टर बॉन्ड, khooni mahal और घर जमाई। अधिकतर इनको फिल्म के मेन विलेन के गैंग में शामिल एक गुर्गे के तौर पर ही देखा जाता था और ये अक्सर फिल्म के मेन हीरो से भिड़ जाया करते थे। खास बात ये कि जिस सीन में भी हुसैन खान फिल्म के हीरो से लड़ाई करते थे, उस सीन में मार्शल आर्ट का टच ज़रूर नज़र आता था। साल 1987 में हुसैन खान को मोहन बाखरी के हॉरर फिल्म khooni mahal में एक प्रमुख भूमिका निभाने का मौका मिला। इस फिल्म में कराटे मास्टर रोमियो के रूप में हुसैन की भूमिका सकारात्मक और काफ़ी बड़ी थी। 80 के दशक में हुसैन खान को शालीमार नारियल तेल के विज्ञापन में भी देखा गया था। दोस्तों, इनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म यूं तो jigar थी, जो 1992 में रिलीज़ हुई थी। jigar मार्शल आर्ट पर बेस्ड फिल्म थी। इस फिल्म में ajay devgan, करिश्मा कपूर और महाभारत में अर्जुन बनने वाले अर्जुन यानी कि फिरोज खान जैसे दिग्गज कलाकार मौजूद थे। लेकिन सही मायनों में अगर किसी कलाकार को दर्शक ने सबसे ज़्यादा इस फिल्म में पसंद किया था तो ये हुसैन खान थे। अपने छोटे से लेकिन अहम रोल में इन्होंने अपने हुनर से दर्शकों का दिल जीत लिया था। शुरू से ही हुसैन खान ब्रूसली के बहुत बड़े फैन रहे थे। यही वजह है कि इनकी बॉडी की शेप काफ़ी हद तक ब्रूसली की बॉडी जैसी ही थी।
ये Bollywood में स्टंटमैन या फाइट मास्टर के तौर पर भी काम किया करते थे। एक दिन हुसैन खान पर नज़र पड़ी उस दौर के Bollywood के सबसे बड़े फाइट कंपोजिटर वीरू देवगन की। वीरू देवगन काफ़ी समय से चाहते थे कि उनके बेटे ajay devgan को लेकर कोई ऐसे फिल्म बनाई जाए जो मार्शल आर्ट पर बेस्ड हो और अब तक की सभी हिंदी फिल्मों से एकदम हटकर स्टंट्स या एक्शन उसमें दिखाई दे। वीरू ने डायरेक्टर फारूक सिद्दीकी को अपने दिल की ये बात बताई और आखिरकार इन दोनों ने मिलकर फिल्म jigar बनाने का फैसला किया। हालांकि इन्हें अब भी तलाश थी एक ऐसे एक्टर की जिसकी बॉडी और पर्सनालिटी मार्शल आर्ट के सीक्वेंस करने के मुताबिक ही हो। तब वीरू देवगन ने डायरेक्टर फारूक सिद्दीकी को हुसैन खान का नाम सुझाया। बस वीरू देवगन का यही सिफारिश हुसैन खान के फिल्मी करियर का टर्निंग पॉइंट बन गया। फिल्म में हुसैन खान बाबा ठाकुर यानी अजीत खान के बेटे के किरदार निभाए थे। फिल्म की शुरुआत में ही हुसैन खान के कई शानदार एक्शन सीक्वेंस रखे गए थे। इस फिल्म में वीरू देवगन और ajay devgan को हुसैन खान का काम काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था। इस फिल्म के बाद वीरू देवगन ने हुसैन खान को फिल्म जान, प्लेटफॉर्म और दिव्य शक्ति में छोटे-छोटे किरदारों में लिए भी। हालांकि किसी ने हुसैन खान को इन फिल्मों में नोटिस नहीं किया। Bollywood में अपने कदर ना होते देखकर हुसैन खान ने Bollywood और इंडिया छोड़कर कनाडा जाने का फैसला कर लिया। हालांकि Bollywood में आखिरी बार ये कलाकार सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में अक्षय कुमार और सैफ अली खान स्टारर फिल्म कीमत में नजर आए थे, जिसमें ये अक्षय कुमार और सैफ अली खान के साथ एक फाइट सीन में भी दिखे गए थे। इसके बाद हुसैन खान कनाडा की राजधानी टोरंटो शिफ्ट हो गए और यहाँ उन्होंने अपना एक मार्शल आर्ट स्कूल खोल लिया। यहाँ इन्होंने कई सारे स्टूडेंट्स को मार्शल आर्ट की तालीम भी दी। इनके कई स्टूडेंट्स ने मार्शल आर्ट के फील्ड में बढ़िया प्रदर्शन भी कर रहे हैं। अब हुसैन खान कनाडा के नागरिक बन चुके हैं और अपने परिवार के साथ वही रहते हैं। इनके दो बेटे भी हैं, जिनमें एक है आर्यन और दूसरे बेटे का नाम है आमिर। इनके दोनों बेटे भी इनके तरह मार्शल आर्ट में एक्सपर्ट है। Anands Entertainment के तरफ से हुसैन खान जैसे कलाकार को श्रद्धा अर्पण किया जाता है।